अगर आपसे एक फ़ोन खरीदने के लिए कहा जाए तो सबसे पहला सवाल आता है बजट का। क्या हो अगर ऐसे बजट में आपको फ़ोन मिल जाए जिसकी कभी कल्पना ही नहीं की गई हो। ऐसा एक फ़ोन लेकर साल 2016 में ringing bells कंपनी आई थी। फ़ोन की कीमत थी 251 रुपये और इस झूठे फ़ोन की देश ही नहीं दुनिया भर में भी चर्चा हुई। 18 फरवरी 2016 वो तारीख जब लोगों को लगा कि 251 रुपए में बहुत कुछ खरीदा जा सकता है। एक कंपनी जो ऐसा ख्वाब लेकर आई थी जिसकी अब तक सिर्फ कल्पना ही की जा सकती है, लेकिन पहली बार लोगों को लगा कि 251 रुपए में क्या नहीं मिल सकता है। आपसे आज पूछा जाए कि 250 रुपए में क्या मिलता है तो क्या जवाब देंगे? वैसे तो इतनी कीमत में बहुत कुछ मिलेगा, लेकिन एक स्मार्टफोन तो नहीं मिल सकता। और कुछ साल पहले एक कंपनी ने ऐसा ही कुछ ऐलान किया था। शायद इन लाइंस को पढ़कर आपके दिमाग में उस कंपनी और फोन की यादें ताज़ा होने लगी हों। हम बात कर रहे हैं freedom 251 की, एक ऐसा स्मार्टफोन जिसकी कीमत 251 रुपए थी। ringing bells प्राइवेट लिमिटेड नाम की एक कंपनी ने इस स्मार्टफोन का ऐलान किया था। साल 2016 की शुरुआत में कंपनी ने एक ऐसे स्मार्टफोन का ऐलान किया जिसकी सिर्फ कल्पना की जा सकती थी और ये स्मार्टफोन अब तक सिर्फ कल्पना ही बना हुआ है। कंपनी ने ऐलान किया कि वो 251 रुपए में एक स्मार्टफोन लेकर आ रहे हैं। वैसे तो 2016 में महंगाई आज जितनी नहीं थी, लेकिन इतनी कम भी नहीं थी कि एक स्मार्टफोन 251 रुपए में आ जाए। कंपनी ने जब इस स्मार्टफोन का ऐलान किया तो उन्हें काफ़ी ज़्यादा हाइप मिला। हाइप के साथ ही लोगों की नज़र इस ब्रांड पर आ गई और कंपनी 18 फरवरी को अपने स्मार्टफोन को पेश किया था। और इसकी चर्चाएं इस कदर थीं कि भारत ही नहीं बल्कि विदेशी मीडिया में भी इस फोन की बात हो रही थी। कंपनी ने ऐलान किया था कि 251 रुपये में उसका प्रमोशन प्राइस है, जो 18 फरवरी से 21 फरवरी तक के लिए ही है। इसके लिए बहुत से यूजर्स ने ऑनलाइन बुकिंग करनी थी और फ़ोन को बुक करने के लिए पहले दिन इतने लोग इस वेबसाइट पर पहुंचे कि वो क्रैश हो गई। शायद कंपनी को भी इसका अंदाज़ा नहीं था कि उन्होंने कितना बड़ा वादा कर दिया है। कंपनी ने इस फ़ोन का रेगुलर प्राइस 500 रुपये बताया था, जो उस वक्त के हिसाब से कोई ज़्यादा नहीं था। और ऐसे दौर में जब एक फीचर फ़ोन के लिए 1000 रुपये खर्च करने पड़ते हो, वहाँ कैमरा, टच स्क्रीन और इसके साथ ही एंड्रॉयड जैसे फीचर्स के साथ 500 रुपये में एक स्मार्टफोन का मिलना किसी लॉटरी की तरह ही था।
ringing bells ने जून 2016 तक 50 लाख फोन्स बेचने का टारगेट रखा था, लेकिन पहले दिन ही वेबसाइट क्रैश हो गई। हालांकि इसके बाद भी कंपनी ने 30,000 ऑर्डर ले लिए थे। बुकिंग क्लोज करते हुए कंपनी ने दावा किया था कि उन्हें 1.75 करोड़ यूनिट्स का प्री अवार्ड मिला है। जांच में पाया गया कि कंपनी ने जो प्रोटोटाइप दिखाया था वो कोई और ही फोन था। ब्रांड ने ADCOM के फोन पर फ्रीडम का क्लेवर चढ़ाकर लोगों को दिखाया था। हालांकि कंपनी ने अपना फोन कुछ लोगों को रिव्यू के लिए भी भेजा था और जो फोन यूजर्स के हाथ आया वो बिल्कुल ही अलग था। लोगों की माने तो कंपनी ने देसी ब्रांड बोलकर एक चाइनीज फोन पकड़ा दिया था। फोन देखने में किसी चीनी फोन की सस्ती कॉपी जैसा था। ऐसा लगता था कि पुराने फोन पर किसी नए की ब्रांडिंग चढ़ाई गई हो। और बहुत से लोगों ने इस फ़ोन को ऑर्डर किया था, लेकिन ये किसी को मिला ही नहीं। और वहीं कंपनी ने शुरुआत में 30,000 लोगों को प्री अवार्ड अमाउंट वापस करने की बात भी कही थी। कंपनी ने कहा था कि जब फ़ोन डिलीवर होगा तब भी वे पेमेंट लेंगे, लेकिन freedom 251 कभी डिलीवर हुआ ही नहीं। टेलीकॉम मिनिस्ट्री ने जांच में पाया कि फ़ोन को 2300 रुपये से कम में बना और बेचा पाना संभव नहीं है। इसके अलावा ringing bells पर लोगों से फ्रॉड और कस्टमर्स को रिफंड नहीं देने का भी आरोप लगा था। बाद में कंपनी ने प्रमुख मोहित गोयल को गिरफ्तार किया गया और कंपनी एक ऐसे फ़ोन का ख्वाब लोगों के बीच लेकर आई थी जो कभी बना ही नहीं। अब कंपनी का डोमेन तक बिक चुका है और फ़ोन की तो बात ही छोड़ दीजिए।